नमस्ते, मैं alka thakur हूं और आप सभी का Alka Medical Classes में स्वागत है। तो आज हम पढ़ने वाले हैं कि vit d हमारे लिए क्यों ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्यों हम ये बोलते हैं कि हमें vit d की आवश्यकता होती है बॉडी में, और हम सब जानते हैं कि vit d हड्डियों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन हम ऐसा भी सुनते हैं कि हमारे बॉडी के लिए कैल्शियम भी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे vit d का क्या रोल होता है? देखिए, सबसे पहली बात है कि अगर आपके बॉडी में vit d आएगी तो वो कहाँ से आएगी? सबसे पहला हम जानते हैं कि सूरज की रोशनी से आएगी और दूध से आएगा, लीवर कॉड ऑयल से आएगा। अब ये क्या होता है? ये होता है कि जो कॉड फिश होती है, जो कॉड फिश होती है उसके लीवर में एक तेल पाया जाता है जिसको हम बोलते हैं लीवर कॉड ऑयल। अब उस तेल से आपकी बॉडी में vit d आता है। vit d स्पेशली क्या करते हैं? vit d स्पेशली आपकी हड्डियों को मजबूत रखते हैं। कैसे? क्योंकि जब आपके बॉडी में vit d जाता है तो vit d दो तरीके का होता है, मतलब इसके जो फॉर्म्स होते हैं, एक होता है डी थ्री और एक होता है डी टू। जो डी थ्री होती है वो आपकी सूरज की रोशनी में होता है और ये डायरेक्टली आपके स्किन में जा करके स्टोर हो जाता है। लेकिन जो गोरे लोग होते हैं उनको vit d ज़्यादा चाहिए या फिर कम चाहिए? जो गोरे लोग होते हैं उनको vit d कम चाहिए। जो थोड़े से सांवले हैं या फिर जिनका कलर हल्का सा डार्क है उनको vit d की बहुत ज़्यादा मात्रा चाहिए। क्यों? क्योंकि उनका बॉडी हल्का सा डार्क है और उनके बॉडी में एक केमिकल होता है जिसको हम बोलते हैं मेलानिन। तो जब वो धूप में जाते हैं तो ये जो केमिकल है vit d जैसे ही आपके बॉडी पे पड़ेगा, मतलब सूरज की रोशनी जैसे ही आपके बॉडी में जाएगी, आपकी बॉडी में ये वाला केमिकल निकलने लगेगा। तो vit d की वजह से ही निकलता है, जिसकी वजह से हम सूरज की रोशनी से बच पाते हैं। तो ये जो विटामिन डी थ्री है वो सूरज की रोशनी में पाया जाता है। अब ये जो डी टू है ये आपके लीवर में इकट्ठा होता है, ये भी vit d का ही फॉर्म है, लेकिन ये आपके लीवर में इकट्ठा होता है। vit d हमारे बॉडी में चाहिए, इसीलिए यहाँ पे लीवर में इकट्ठा हो गया है। अब क्या होता है, आपकी आंत में जाता है भोजन पचने के बाद, या फिर जो अवशोषित भोजन होता है, जो अवशेष यानी कि जो बचा हुआ भोजन है वो आपके आंत में जाएगा और फिर वहां पे पचेगा। तो वहां पे जो भी हम खाते हैं उसमें क्या होता है, मेनली कैल्शियम और फास्फोरस दो चीज होती है जो हमारे बॉडी को बहुत ज्यादा ही स्ट्रांग बनाता है और हड्डियों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपकी हड्डी वीक हो जाती है तो हम क्या बोलते हैं कि गठिया हो गया है, हड्डी में दर्द हो रहा है, जोड़ों में तकलीफ होती है, उठने और बैठने में आपको दिक्कत महसूस होता है। तो क्यों होता है? क्योंकि आपकी बॉडी में कैल्शियम की कमी हो जाती है। फास्फोरस भी आपके हड्डी को मजबूत बनाने में बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है। तो यहाँ पे जो vit d है वो क्या कर रही है, वो आपके बॉडी में कैल्शियम और फास्फोरस के एब्जॉर्प्शन को बढ़ाती है। मतलब आपके बॉडी में अच्छे से ये अवशोषित हो, आपके बॉडी में ये काम करे, इसके लिए आपको vit d चाहिए ही चाहिए। जो औरतें होती है उनकी बॉडी में अगर vit d की कमी हो जाती है, अगर वो प्रेग्नेंट है तो उनके बच्चे का जो सर का साइज होता है वो बड़ा हो जाता है, वो आपका बॉक्स की तरह हो जाएगा और गोल बिल्कुल नहीं होगा। आगे का जो भाग होता है सर का वो फिर बहुत ज़्यादा चौड़ा हो जाता है। तो यहाँ भी विटामिन डी चाहिए। आपके ब्रेन के लिए विटामिन डी बहुत ज़्यादा अच्छा है, आपके बॉडी के डाइजेशन पावर के लिए विटामिन बहुत ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि हम जो फुर्तीले हैं, हम चलते हैं, हम फिरते हैं। विटामिन डी जो मैं बोल रही हूँ कि सूरज की रोशनी आपके लिए अच्छी है, कौन सी सूरज की रोशनी अच्छी है? जो मैं बोल रही हूँ कि विटामिन डी हमारे बॉडी के लिए अच्छा है, वो कौन सी रोशनी अच्छी है? मतलब सूरज की जो रोशनी होती है वो दोपहर वाली अच्छी है या फिर सुबह वाली अच्छी है? सुबह वाली सूरज की रोशनी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। क्यों? क्योंकि ये वाली रोशनी वो हमारे बॉडी में जा करके हमारे बॉडी को नुकसान नहीं पहुंचाती है, क्योंकि जो सूरज की रोशनी होती है उसमें क्या होता है, उसमें अल्ट्रावायलेट ए होता है, उसमें अल्ट्रावायलेट बी होता है और सी। ये जो है ए, ठीक है, बी और सी, इन तीनों में ए बहुत ज़्यादा डेंजर होता है, बी हमारे लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल है। तो सूरज की रोशनी जो कि सुबह की होती है उस टाइम में बी वाला जो है जो ज़्यादा होता है, ये हमारे बॉडी के लिए फ़ायदेमंद है, लेकिन ए वाली जो है वो बिल्कुल भी नहीं है, इसीलिए दोपहर वाले रोशनी में आपको नहीं जाना है। साथ में अगर हम देखें कि कोई व्यक्ति स्मोकिंग करता है, कोई व्यक्ति धूम्रपान करता है, किसी को बीड़ी पीने की आदत है, तो अगर उसके फेफड़े में दिक्कत हो रहा है तो सुबह की जो सूरज की रोशनी होती है अगर वो उस रोशनी में बैठ जाए आधा घंटा तो भी उसके फेफड़े में कैंसर होने की संभावना थोड़ी सी कम हो जाती है बिना किसी इलाज के। इसीलिए बोलते हैं कि जो सूरज की रोशनी है यानी कि जो विटामिन डी है वो बहुत ज़्यादा ही एक तरह से नेचुरल आपका बहुत स्ट्रॉन्ग एंटीबायोटिक है। आपके बॉडी में कोई भी दिक्कत होता है, कैंसर के स्थिति को वो कम कर देती है, कैंसर ज़्यादा बॉडी में ना बढ़े, उसके न्यू सेल्स बहुत जल्दी जल्दी ग्रो करने लगते हैं। आपको ये समझना है, आपको ये जागरूक रहना है कि आपकी बॉडी में विटामिन डी की भी आवश्यकता होती है। बहुत सारी लेडीज है वो धूप में निकलने से बहुत ज़्यादा कतराती है, लेकिन सुबह की रोशनी आपके लिए अच्छी होती है और ये आपकी बॉडी को स्ट्रांग बनाती है। साथ में हम देख सकते हैं कि आपकी हड्डियों के लिए स्ट्रांग है ही, और अगर आपके घुटने में कोई तकलीफ है, ऑस्टियोपोरोसिस हो गया है जिसमें आपके हड्डी में छेद हो जाता है, क्यों? कैल्शियम की कमी से ये छेद हो जाता है, उसके लिए ये बहुत ज़्यादा यूजफुल है। और आपको अपने बॉडी में कैल्शियम की कमी को पूरा करना चाहिए दूध की मदद से। साथ ही आप बहुत सारे ऐसे साग और सब्जी खा सकते हैं जिसकी वजह से आपकी बॉडी में कैल्शियम की कमी ना हो। साथ में आपकी बॉडी में डाइजेशन के लिए कैल्शियम भी चाहिए, विटामिन डी भी चाहिए। आपको विटामिन डी स्पेशली कैल्शियम और फास्फोरस के लिए चाहिए ताकि आपकी बॉडी में ये दोनों का जो पाचन है वो अच्छे से हो पाए। दोनों इंपॉर्टेंट है बॉडी के लिए। कैल्शियम का चैनल होता है ब्रेन में, फास्फोरस का चैनल होता है ब्रेन में, सोडियम का चैनल होता है ब्रेन में। क्या करते हैं ये सब? हमारे न्यूरोट्रांसमीटर को बहुत ज़्यादा स्ट्रांग बनाते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे पास क्या होता है, इसकी ब्रेन हमारा सिग्नल भेजता है पूरे बॉडी को। अगर किसी बच्चे को रिकेट्स हो गया है, मतलब क्या होता है ये रिकेट्स का मतलब होता है कि बच्चों में बहुत ज़्यादा विटामिन डी की कमी पाई जाती है। रिकेट्स का मतलब क्या हो गया कि उसके हड्डी में बहुत ज़्यादा वीकनेस आ गई है, पेट निकला हुआ है, हाथ और पैर बहुत ज़्यादा ही वीक है, उसी को हम बोलते हैं रिकेट्स।
लेकिन अगर हम देखें तो एडल्ट में अगर विटामिन डी की कमी होती है तो उनको गठिया की समस्या हो जाएगा, उनको उठने और बैठने में दिक्कत होगा, हड्डियां टूटने लगेंगी, हड्डी बहुत ज़्यादा वीक हो जाएगा, उसको हम बोलते हैं ऑस्टियोपोरोसिस या फिर ऑस्टियोमैलेशिया भी बोलते हैं मेडिकल टर्म में। आपको सीखना है कि, कि मेडिकल टर्म क्या क्या चीज़ें होती है। तो दोनों कंडीशन में बच्चों को भी, बड़ों को भी, बूढ़ों को भी, तीनों को विटामिन डी की आवश्यकता होती है। आप दूध पीजिए, आप हरी साग सब्जियां खाइए, साथ में आप सूरज की रोशनी सुबह सुबह वाली जो होती है 30 से 45 मिनट तक बैठ सकते हैं, जिससे आपकी बॉडी में विटामिन डी की कमी नहीं होगी। अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो आपको विटामिन डी चाहिए। क्यों चाहिए? क्योंकि आपको डेली कम से कम 400 आईयू, मतलब क्या इंटरनेशनल यूनिट आपको विटामिन डी की चाहिए। ये आप लीवर कॉड ऑयल से भी ले सकते हैं, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। आपके बच्चे का विकास सही से हो, आप प्रेग्नेंट हो चुकी हैं लेकिन अब बच्चे को दूध पिला रही हैं तो उस टाइम में भी आपकी बॉडी में विटामिन डी की आवश्यकता होती है, क्योंकि बच्चे के डेवलपमेंट में, बच्चे के ब्रेन के डेवलपमेंट में, बच्चे के डाइजेस्टिव सिस्टम के डेवलपमेंट में सभी के लिए विटामिन डी की आवश्यकता होती है। और साथ में पैरों में कोई दिक्कत ना हो जाए या फिर आपकी हड्डियों में दिक्कत ना हो, आपको लिपोमा की कंडीशन ना बन जाए। मैंने आपको बताया था कि जहाँ पे गांठ बन जाती है उस कंडीशन को भी रोकने के लिए आपकी बॉडी में विटामिन डी की आवश्यकता होती है। तो आपको हर चीज के लिए सचेत रहना है और अपने बॉडी को मेंटेन करके चलना है। अब देखिए, सूरज की रोशनी में आप जाते हैं, बहुत तेज रोशनी है, क्योंकि आजकल है जो ओजोन का जो लेयर है वो बहुत ज्यादा ही डिस्टर्ब हो चुका है, वो स्किन पे कुछ ऐसा प्रभाव होने लगता है जिसकी वजह से हमारा स्किन डैमेज होने लगता है। तो स्किन के डेवलपमेंट के लिए, स्किन को वापस से रिजनरेट करने के लिए भी विटामिन डी बहुत ज्यादा ही इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि अगर आपकी बॉडी में कोई पोषक तत्व की कमी होगी, कैल्शियम की कमी होगी, तो भी आपका स्किन डैमेज होने लगेगा। आपकी बॉडी में अगर विटामिन डी की कमी है तो भी आपका जो बॉडी है या फिर स्किन है उसकी कुछ हालत ऐसी हो जाएगी। तो आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप मछलियों से ये विटामिन डी ले सकते हैं, आप ओमेगा थ्री फैटी एसिड खा सकते हैं, जिसकी वजह से आपकी बॉडी में बहुत अच्छी अमाउंट में सारी चीज़ें रहें। देखिए, अगर आपको सारी चीज़ सीखना है तो आपको अच्छे से सीखना होगा, अच्छे से मेहनत करना होगा। अब सारी चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ और आपको अच्छे से इसको नोट भी करना है। और जिस तरीके से मैंने बताया है कि विटामिन डी इंपॉर्टेंट है, आप खुद भी ये चीज़ जानिए, अपने आप को आप अच्छे से मेंटेन कीजिए और दूसरों को भी बताइए कि किस तरीके से आपकी बॉडी के लिए क्या अच्छा है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का लेक्चर समझ में आ गया होगा। नोट्स आपको telegram चैनल पे मिलेंगे। Thank you so much.